वेलकम साथियों, मेरा नाम मनीष कुमार है, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल agriAnuj पे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 20 महत्वपूर्ण प्रश्न कृषि विज्ञान के class 10th के। ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है जो हम आज लेकर आए हैं आपके लिए। समय ज़्यादा ना लेते हुए आप क्लास स्टार्ट करते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है, प्याज की खेती के लिए सर्वो सर्वोत्तम भूमि कौन सी है? नंबर फर्स्ट ऑप्शन होगा आपका मटियार भूमि, नंबर सेकंड ऑप्शन है दोमट भूमि, नंबर थर्ड ऑप्शन है ऊसर भूमि, नंबर फोर्थ ऑप्शन है बलुई दोमट। जो इसके लिए राइट आंसर होगा वो होगा आपका दोमट भूमि। आपके लिए दोमट भूमि सुटेबल रहती है आपके प्याज की खेती के लिए। हम लोगों का दूसरा क्वेश्चन है, खरीफ की मुख्य अनाज वाली फसल है। जो खरीफ की मुख्य फसल है वह कौन सी है? इसमें से चार ऑप्शन में से आप नंबर एक है धान, नंबर सेकंड है अरहर, नंबर थर्ड ऑप्शन है आपका ज्वार, नंबर फोर्थ ऑप्शन है गन्ना। जो इसका राइट आंसर होगा होगा धान। ये जो फर्स्ट ऑप्शन है आपका धान। ये कब बोई जाती है? इसकी बुआई जो है खरीफ फसलों की जून से जुलाई में की जाती है और कटाई उधर अक्टूबर से नवंबर में कर ली जाती है, ठीक। और जो नवंबर से दिसंबर में जो जो रबी की होती है वो नवंबर से दिसंबर में बुआई की जाती है और फरवरी मार्च में कटाई कर ली जाती है। उसके बाद जो गर्मी के सीजन में जो जब तुराई आती है वही गर्मी में आपकी मार्च से जून के मध्य वो जायद की फसलें होती हैं आप उसमें कुकुरबिटेसी कुल की सभी आती हैं। नंबर थर्ड ऑप्शन है आपका अल्फांसो प्रजाति है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है परीक्षा में, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। फर्स्ट ऑप्शन है नींबू की प्रजाति है, नंबर सेकंड है पपीते की, नंबर थर्ड ऑप्शन है आम की, नंबर फोर्थ ऑप्शन है अमरूद की। जो राइट आंसर होगा वो होगा आम की। ये जो अल्फांसो प्रजाति है ये आम की प्रजाति है। इसकी एक और प्रजाति है मल्लिका है, अम्रपाली है। अम्रपाली बहुत ही most important high density planting के लिए, मतलब सघन सघन पौधे लगाने के लिए जो अम्रपाली है वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी है आपके लिए। और अमरूद पपीते हो गई, पूसा डिलेसियस, इसकी प्रजाति बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है एक, पूसा जायंट हो गई। आपका फोर्थ क्वेश्चन है, पशु में खुरपका मुंहपका रोग का कारक कारण है, वो किसके कारण होता है ये रोग? फर्स्ट ऑप्शन है आपका जीवाणु के कारण, नंबर सेकंड ऑप्शन है विषाणु के कारण, नंबर थर्ड ऑप्शन है कीट के कारण, या नंबर फोर्थ है कवक के कारण। जो उसका राइट आंसर होगा वो विषाणु के कारण। विषाणु के कारण यह रोग होता है। इसको इंग्लिश में फुट एंड माउथ डिजीज कहते हैं। आप आप इसका इंग्लिश नेम जरूर याद रखें और इसे पाद स्नान के नाम से भी जाना जाता है, अन्य नाम इसका है। पांचवा क्वेश्चन है आपका, फल तथा फल पदार्थों के नष्ट होने के कारण है। जो फल और फल पदार्थ जो है वो किसके कारण नष्ट हो जाते हैं जल्दी से? फर्स्ट ऑप्शन है आपका है कम ताप के कारण, नंबर सेकंड ऑप्शन है धूप में सुखाना इसके कारण, या थर्ड ऑप्शन है जीवाणु के कारण, या फोर्थ ऑप्शन है पानी। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा आपका जीवाणु के कारण। अगर इसी में अभी यहाँ पे अगर जीवा यहाँ दोनों पे अगर जीवाणु होता है और यहाँ पे कवक होता है और थर्ड ऑप्शन होता है जीवाणु और कवक दोनों के कारण, तो वो राइट आंसर होता। जीवाणु के कारण भी हो सकता है आपका, फफूंद के कारण भी हो सकता है। हमारा यहाँ पर जो सिक्स क्वेश्चन होगा, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ क्षारीय मृदा को सुधारने के लिए प्रयोग किया जाता है? नंबर फर्स्ट ऑप्शन है आपका यूरिया, नंबर सेकंड ऑप्शन है सोडियम, नंबर थर्ड ऑप्शन है जिप्सम, नंबर फोर्थ ऑप्शन है चूना। इसका राइट आंसर होगा होगा जिप्सम। जिप्सम जो है क्षारीय मृदा को सुधारने के लिए प्रयोग किया जाता है। जो अम्लीय मृदा का सुधार चूने में, अम्लीय मृदा को सुधारने के लिए चूने का प्रयोग किया जाता है। नंबर सेवन आपका क्वेश्चन है, जिसका राइट आंसर होगा यह होगा आपका जिप्सम। ठीक, ये अम्लीय मृदा के लिए। नंबर सेवन क्वेश्चन है आपका, रबी की एक सब्जी की फसल है, जो रबी मौसम में सब्जी की जो एक फसल है वह कौन सी है? नंबर फर्स्ट ऑप्शन है मक्का, नंबर सेकंड है धान, नंबर थर्ड ऑप्शन टमाटर, नंबर फोर्थ ऑप्शन है मूंगफली। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा आपका टमाटर। बाकी सब अन्य वाली फसलें हैं। ग्राउंडनट इसको कहते हैं इंग्लिश में। ये धान खरीफ की है, ये खरीफ की फसल है, ये तीनों मौसम में बोई जाती है। ये ये आपको पूछ लेगा या कौन सी फसल है तो तीनों ऋतुओं में उगाई जाती है, रबी, जायद, खरीफ, ये तीनों में उगाई जाती है मक्का। ठीक, जो यहाँ पर आपका आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिंचाई विधियों में से किस विधि में 20 से 70% तक जल की बचत होती है? नंबर फर्स्ट ऑप्शन है आपका छिड़काव विधि, नंबर सेकंड है आप्लावन विधि, नंबर थर्ड ऑप्शन है क्यारी विधि, नंबर फोर्थ ऑप्शन है गहरे कूट सिंचाई विधि। इसका राइट आंसर होगा होगा छिड़काव विधि, क्योंकि इसमें पानी की हानि नहीं होती है, इसमें से 20 से 70% तक पानी की बचत हो जाती है। ये आपका राइट आंसर होगा। या प्लावन इसे तोड़ सिंचाई विधि भी कहते हैं, तोड़ सिंचाई विधि। ये मतलब इसमें क्यारी नहीं बनाई जाती हैं, डायरेक्ट जैसे अन्य वाली फसलें होती हैं जैसे गेहूं की हो गई, मतलब बहुत ही कम बनाई जाती है, जैसे पानी खुला छोड़ दिया जाता है, इसे बाढ़ तोड़ सिंचाई विधि भी कहते हैं। नवा क्वेश्चन है आपका, गेहूं की फसल में डाई अमोनियम फास्फेट देने की सर्वोत्तम विधि है। नंबर फर्स्ट ऑप्शन है अंतिम जुताई से पहले, सेकंड ऑप्शन है बुआई करते समय कूड़ों में, नंबर थर्ड ऑप्शन है छिड़का छिड़क कर, नंबर फोर्थ ऑप्शन है खड़ी फसल में घोल बनाकर छिड़कना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा होगा आपका बुआई करते समय कूड़ों में देना चाहिए। आपके लिए आपका दसवां क्वेश्चन आ रहा है, ये रहा आपके लिए दसवां क्वेश्चन। दूध दुहने की सर्वोत्तम विधि है, जो दूध दुहने की सर्वोत्तम विधि है वह कौन सी विधि है इसमें से, चारों में से? नंबर फर्स्ट ऑप्शन है अंगूठा दबाकर दुहना, ऑप्शन है मशीन द्वारा दुहना, नंबर थर्ड ऑप्शन है चुटकी द्वारा दुहना, फोर्थ ऑप्शन है चारों उंगलियों द्वारा दुहना। इसका राइट आंसर होगा वो होगा चारों उंगलियों द्वारा धोना। और ये जो है अंगूठे दबाकर इससे थनैला रोग हो जाता है आपके मतलब पशुओं में। और ये चुटकी वाली जो विधि है यह छोटे पशुओं के लिए सर्वोत्तम रहती है जिसके छोटे थन होते हैं, जैसे दो से एक से दो प्रथम जो बार ब्याती हैं, दो एक दो बार बच्चा देती है गैया, उनके लिए सर्वोत्तम विधि रहती है क्योंकि उसमें थन छोटे होते हैं, तो ये चुटकी विधि सर्वोत्तम रहती है। ग्यारह क्वेश्चन है आपका, हैज सियर का उपयोग होता है। फर्स्ट ऑप्शन है बुआई के लिए, नंबर सेकंड ऑप्शन छिड़काव के लिए, नंबर थर्ड ऑप्शन है बाढ़ की कटाई छटाई के लिए, नंबर फोर्थ ऑप्शन है रोपण के लिए। जिसका राइट आंसर होगा वो आपका बाढ़ की कटाई छटाई के लिए। आपके लिए बारहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से टमाटर की कौन सी प्रजाति ग्रीष्म ऋतु के लिए उपयुक्त है? जिसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन है आपके लिए Pant type two, Kalyanpura type one, N D T एक सौ बीस, स्वीट बहत्तर। जिसका राइट आंसर होगा पंत टाइप दो। इसकी अन्य प्रजाति है रूबी। एक और प्रजाति है टमाटर की रूबी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रजाति है रूबी। तेरह क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी धान की उन्नत प्रजाति है? फर्स्ट ऑप्शन है सोनालिका, सेकंड ऑप्शन है कौशल, नंबर थर्ड ऑप्शन है मनहर, नंबर फोर्थ ऑप्शन है चंद्रा। जिसका राइट आंसर होगा वो होगा आपका मनहर। चौदह नंबर क्वेश्चन है, सिकेटियर का उपयोग किया जाता है। नंबर फर्स्ट ऑप्शन कटाई छटाई में, नंबर सेकंड ऑप्शन है चश्मा लगाने में, थर्ड ऑप्शन है बुआई में, नंबर फोर्थ ऑप्शन है सिंचाई में। जिसका राइट आंसर होगा वो होगा कटाई छटाई में। सिकेटियर उससे कटाई छटाई की जाती है, एक कैंची के तरीके का होता है, उसे दबाया जाता है, कट जाती है, छोटी छोटी मतलब शाखाएं काटने में उपयोग किया जाता है। नंबर पंद्रह क्वेश्चन है आपका, यूपी तेईस अट्ठाईस प्रजाति है, इसका होगा दो हजार तीन सौ अट्ठासी प्रजाति है। फर्स्ट ऑप्शन है गेहूं की, नंबर सेकंड है धान की, थर्ड है गन्ने की, टमाटर की है फोर्थ ऑप्शन। तो इसका राइट आंसर होगा आपका होगा गेहूं। गेहूं की अक्सर प्रजातियों में यूपी इसी तरह कहीं तेईस अट्ठाईस है, कहीं पाँच सौ बत्तीस है, इसी तरह लगा होता है। सोलह नंबर क्वेश्चन आपके लिए, आलू की फसल में मिट्टी चढ़ाने का काम किया जाता है बुआई के कितने दिन मतलब काम किया जाता है, जो अर्थिंग अप इसे कहते हैं, इस क्रिया को मिट्टी चढ़ाने को अर्थिंग अप कहते हैं इंग्लिश में।
अर्थिंग अप, अर्थिंग अप कहते हैं इसको इंग्लिश में। फर्स्ट ऑप्शन है दस से पंद्रह दिन बाद, सेकंड ऑप्शन है तीस से पैंतीस दिन बाद, थर्ड ऑप्शन है पाँच से दस दिन बाद, फोर्थ ऑप्शन है पंद्रह से बीस दिन बाद। इसका राइट आंसर होगा वो होगा आपका तीस से पैंतीस दिन बाद, मतलब एक एक महीने से डेढ़ महीने के अंतराल पर चढ़ाते हैं, मतलब एक महीने के बाद और डेढ़ महीने के, मतलब एक से डेढ़ महीने के बीच में चढ़ाते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है आपका, मतलब आपको कभी भी डाटा ऐसे अगर ना दिया हो तीस से पैंतीस तो ये ध्यान रखिए तीस से ज़्यादा होगा या फिर पच्चीस से आपको दे सकता है, या फिर आपको यही यहीं पे पैंतालीस भी दे सकता है, चालीस भी दे सकता है, मतलब अप्रॉक्स लेके चलता चला जाता है इसमें कृषि विज्ञान में औसत को लेकर। सत्रह नंबर क्वेश्चन है आपका, अर्का निकेतन किस सब्जी फसल की सफलतम किस्म है जो नासिक क्षेत्र के लिए उपयुक्त मानी जाती है? जो आप ये है, पहली बात तो अर्का निकेतन किस सब्जी की फसल है और जो नासिक क्षेत्र के लिए बहुत उपयुक्त है, तो नासिक में आप फेमस है, नासिक किसके लिए फेमस है? प्याज के लिए, आपके लिए बहुत फेमस है नासिक, ठीक। फर्स्ट ऑप्शन है प्याज, सेकंड ऑप्शन है अरबी, थर्ड ऑप्शन है लहसुन, फोर्थ ऑप्शन है लौकी। जो इसका राइट आंसर होगा होगा प्याज। नासिक किसके लिए फेमस है? प्याज के लिए बहुत फेमस है, उत्पादन में नासिक बहुत ही फेमस है। आपका अठारह क्वेश्चन रहा, फलों की छिलाई की जाती है। नंबर फर्स्ट ऑप्शन है सल्फ्यूरिक अम्ल द्वारा, सेकंड ऑप्शन है सोडियम कार्बोनेट द्वारा, इसका जो सूत्र होता है sodium carbonate N A two C O three सूत्र होता है। थर्ड ऑप्शन है कास्टिक सोडा द्वारा, पोटेशियम साइनेट का किसके द्वारा की जाती है छिलाई? जिसका राइट आंसर होगा आपका वो होगा कास्टिक सोडा द्वारा। कास्टिक सोडा का जो होता है वह आपका N A O H, N A O H इसका सूत्र होता है। और आप लोगों को इसी तरह की वीडियो के लिए आपको कमेंट करना है हमारे यूट्यूब चैनल पे। अगर चाहिए साइंस की हो गई, हिंदी की हो गई, सामाजिक विज्ञान की हो गई, इसके लिए आपको चाहिए तो आप, और हमारा एक यूट्यूब चैनल है बीकेटी क्लासेस, उस पर आपको पेपर हाई स्कूल के सभी पेपर मिल जाएंगे। सभी पंद्रह दो हज़ार ग्यारह से लेकर आपको दो हज़ार बाईस तक सभी पेपर उस पर मिलेंगे। सामाजिक विज्ञान, हिंदी, इंग्लिश, सभी सभी सब्जेक्ट के पेपर वहाँ पे अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। और भी जिसके नहीं अवेलेबल है तो उसको हम डालते रहते हैं, आप कंटिन्यू उसके साथ जुड़े रहें। आपके लिए उन्नीस क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र निराई गुड़ाई में प्रयुक्त होता है? नंबर फर्स्ट ऑप्शन है थ्रेसर, नंबर सेकंड है स्पेयर, नंबर थर्ड ऑप्शन है हसिया, नंबर फोर्थ ऑप्शन है हो। इसका राइट आंसर होगा वो होगा हैंड हो, ये होगा आपका फोर्थ ऑप्शन।
निराई गुड़ाई में प्रयुक्त होता है। जो इसका थ्रेसर है इसकी मड़ाई की जाती है आपका। स्प्रेयर जो होता है छिड़काव के लिए प्रयोग किया जाता है, जो आप देखे होंगे स्प्रेयर एक पैर वाला चलाने वाला है, पीठ पे टांग के चलाया जाता है, वो स्प्रेयर होता है। हंसिया तो आप जानते हैं, जिससे धान की गेहूं की कटाई की जाती है। हैंड हो है। बीस वाला क्वेश्चन है आपका, सोडियम मेटाबाइसल्फाइड का उपयोग किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है फल परिरक्षण में, सेकंड ऑप्शन है फल सुरक्षा में, थर्ड ऑप्शन है फसलों की उता बढ़ाने में, फोर्थ ऑप्शन है फलों को जल्दी पकाने में। तो इसका फल फर्स्ट ऑप्शन होगा फल परीक्षण में, मतलब फल परीक्षण में इसका उपयोग किया जाता है। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।